ओम शान्ती, आज का प्रशन है, किस एक बात का सदा ध्यान रहे, तो बेड़ा पार हो जाएगा, उत्तर है, सदा ध्यान रहे कि हमें इश्वरिय संग में रहना है, तो भी बेड़ा पार हो जाएगा, अगर संग दोस में आये, संशय आया, तो बेड़ा विसे सागर में बाप समझाते हैं, उसमें बच्चों को कोई संशय नहीं आना चाहिए, बाप तुम बच्चों को आप समान पवित्र और नौलिजफुल बनाने आये हैं, बाप के संग में ही रहना है, आज का वर्दान है, रुहानी माशुक की आकर्शन में आकर्शित हो, मेहनत से मुक्त होन वाले रुहानी आशिक भवव, विस्तार है, माशुक अपने खोई हुए आशिकों को देख खुश होते हैं, रुहानी आकर्शन से आकर्शित हो, अपने सच्चे माशुक को जान लिया, पा लिया, यथार्थ ठिकाने पर पहुँच गए, जब ऐसी आशिक आत्माएं इस की लकीर के अंदर पहुँचती हैं, तो अनेक प्रकार की मेहनत से छूट जाती हैं, क्योंकि यहां ग्यान सागर के सनेह की लहरें, शक्ती की लहरें, सदा के लिए रिफ्रेश कर देती हैं, यह मनुरंजन का विशेस स्थान, मिलने का स्थान, आप आशिकों के लिए माशु ने बनाया है आज का स्लोगन है एकांतवासी बनने के साथ साथ एक नामी और एका नामी वाले बनो ओम शांति